हेलो दोस्तों नमस्ते राम राम सस्ष्य अकाल कैसे आप सभी लोग उमीद है आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और अपना अच्छे ध्यान रख रहे होंगे आप लोग की पढ़ाया लिखा है कैसे चल रही है कमेंट करके जरूर बताएगा दोस्तों आजकल मौसम बहुत ही गरम हो चुगा है और इस मौसम में अगर आपको बहुत ही जरूरी ना हो तो प्लीज आप लोग घर पर ही रुके और अगर निकलना बहुत ही जरूरी है तो प्लीज अपने आपको पूरा कवरफ करके निकले ताकि आप लोग धूप से बचे तो दूस्टो आज की वीडियो हम जो लेकर रहा है आप लोगों के लिए वो है सहरो के उप नाम और इस वीडियो में हमने कुछ और भी एक टॉपिक और भी एड़ किया हुए और वो टॉपिक है पुराने सहरो के पुराने नाम, जो यसे मालिज़र चीन, हाँ स्री रंका का तो इस तरह के question ने include किये हुए हैं दुस्तो वीडियो देखिएगा last तक और अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो please वीडियो को like करेगा share करेगा और चैनल को subscribe कर दीजेगा क्योंकि आपके likes और share से हमको motivation मलता है और हम आपके लिए अच्छे अच्छे topic पर वीडियो बनाने की कोशिश करते हैं तो चले दुस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं पॉइंट नूमबर वन है गगनचुंबी इमारतों का नगर तो गगनचुंबी इमारतों का नगर है न्यू यॉक साथ पहाडियों का नगर रोम है next land of kangaroo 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 का देश आस्ट्रेलिया है भूमदि सागर का द्वार जिप्राल्टर जजन सत्थी है next सुर्योदर का देश जापान है सफेध हातियों का देश थाइलेंड है चीन का सोक कौन से नदी है तो हांग हो नदी है या फिर पिली नदी है option में आपको दोनों में से कोई भी मिलेगा आप दोनों में से एक लगाएंगे और अगर बोथ करके दिया है तो आप दोनों लगा सकते हैं next अरब सागर की रानी कोची है next संसार की छट किसे कहा जाता है तो पामीर की पठार को कहा जाता है लिली का देश कनाड़ा को कहते हैं next question है अंध महादीब किसे कहा जाता है अफ्रीका को अंध महादीब कहा जाता है नेक्स्ट दच्छिड का ब्रिटेन किसे कहते हैं तो निजिलेन को दच्छिड का ब्रिटेन कहते हैं साटा पू का सहर मुंबई है पूर्व का मैंचेस्टर ओशा का कहां पर है जापान में है पांच नदियों की भूमी क्यों सी है तो पंजाब है नेक्स देखेंगे बंग बिहार का शोक कौन से नदी है कोशी नदी को कहा जाता है और जो कोशी नदी है दुस्तों ये सबसे ज़्यादे अपने मार को बदलने वाली नदी के नाम से भी जाने जाती है भारत का मैंचेस्टर एहमदाबाद नेक्स्ट परवतों की रानी मशूरी को कहते है भारत का सुर्जर लेंड कश्मीर को कहा जाता है पवंचक्यों की भूमी कौन से है नीदर लेंड है एसिया का पेरिश थाईलेंड जुडवान अगर किसे कहते है है हैधराबाद और सिकंद्राबाद को कहा जाता है नेक्स्ट है उत्तर भारत का मैंचेस्टर कानपूर में हैं दच्षिड भारत का मैंचेस्टर कोयम बटूर है भारत के मसालों का बगीचा केरल के नाम से जाना जाता है बारत का प्रवेश द्वार कौन से है तो मुंबई है नेक्स देखेंगे उत्तर भारत की अर्थववस्था का मेरुदंड तो ये गंगा नदी है हजार हातियों का देश लाओश नेक्स निरंतर बहने वाले जर्णों का सहर क्विटो एक्वाडोर साल्ट सिटी गुजराद प्रजन टैम में गुजराद में एक चक्रवाड आया हुआ है आप लोग कमेंड करके इस चक्रवाड का नाम बताएगा राजस्थान का हिर्दे अजमेर है नेक्स चे मसालो का सहर कोलकाता राजस्थान का सिमला माउंट आबू सरवाधिक प्रदोशित नदी साबर मती नदी नेक्स चे काली नदी के नाम से किसे जाना चाता है शार्दा नदी को नेक्स चे जीलो का नगर स्ट्रे नगर दचिड भारत के गंगा कावेरी नदी बुनकरो का शहर पानीपत पानीपत के तीनो युद किस सन में हुए थे आप लोग कर्मेंट करके बताएगा नेक्स चे प्रित्वी का स्वर्क के नाम से किसे जाना चाता है स्ट्रे नगर को व्रिद गंगा गोदावरी नदी को सोती वस्तर की राजधानी मुंबई को लीची नगर के नाम से देहरादून को जाना जाता है गोल्डन सिटी के नाम से अम्रिसर को जाना जाता है देव की नगरी के नाम से उत्राखन को जाना जाता है और नेक्स देखेंगे भारत का बोस्टन एहमदाबाद इसपात नगरी जमशेदपुर के नाम से जाना जाता है धान का डलिया 36 गड़ है नेक्स्ट है राजस्थान का गौरव चित्तोड़ गड़ है राजस्थान का गौरव कौन से है चित्तोड़ गड़ है कोईला नगरी धनबाद इसमें एक और टाप इंक्लूड किया गया है चले इसको भी देखेंगे देशों का पुराना नाम तो प्राचीन नाम है ये जापान का प्राचीन नाम क्या था निप्पन था इंडोनेसिया का प्राचीन नाम डचीस्ट इंडीज नेक्स्ट देखेंगे इरान का प्राचिन नाम पर्शिया, थाइलेंड का प्राचिन नाम स्याल, इथियोपिया का प्राचिन नाम क्या था? अभिसेनिया था, स्रिलंगा का प्राचिन नाम क्या था? सिलोन था सुरिनाम का प्राचिन नाम दर्च गुयाना, घाना का प्राचिन नाम क्या था? गोल्ड कोस्ट था, जायरे का प्राचिन नाम दुस्तो कांगो था, ताइवान का प्राचिन नाम फार्मोशा था, नीदलेंड का प्राचिन नाम हॉलेंड, मलेसिया का प्राचिन नाम मलाया, म यामार का प्राचिन नाम वर्मा, इराग का प्राचिन नाम मेसोपोटामिया, बैनिन का प्राचिन नाम दम ओहई, नेक्स्ट, ओस्लो का प्राचिन नाम क्रिस्टीना, कमबोडिया का प्राचिन नाम कमपूचिया, गुयना का प्राचिन नाम ब्रिटिस गुयाना, नेक्स्ट देखेंगे, बुच्छवाना का प्राचीर नम, बैकु ओना लैंड, हरारे का प्राचीर नम, सॉलेज बरी, नेक्स्ट, सॉरी, इतने ही पॉइंट आज इस वीडियो में हमने कवर अप की हुए हैं, दोस्तों, आपको वीडियो कैसी लगी, वीडियो अच्छी लगी हो तो प कुस रहेगा, मस रहेगा, और बढ़ते रहेगा, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी अपना ध्यान रखेगा, और आप लोगों को एक बार फिर से वीडियो देखने के लिए तही दिल से धन्यवाद,